हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल APEXENGLISHCLASSES में। आज के वीडियो में हमारे काव्य खंड का जो 11 चैप्टर है प्यारे नन्हे बेटे को, उसके VVI objective question को देखेंगे जो कि हमारे एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपको फ्री पीडीएफ और फ्री में सभी चैप्टर्स का टेस्ट देना है तो आप हमारे एप्लीकेशन APEXENGLISHCLASSES को google play store से डाउनलोड करें और वहां से आप सभी चैप्टर्स का फ्री टेस्ट भी दे सकते हैं और साथ में यहां पर जितना भी वीडियो कराया जाता है आप उसका पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, हमारा जो 11 चैप्टर है वो क्या है, प्यारे नन्हे बेटे को, और इसके जो रचनाकार है वो कौन है, विनोद कुमार शुक्ल। अब हम लोग इसके क्वेश्चन को देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, प्यारे नन्हे बेटे को किनकी रचना है। ठीक है, प्यारे नन्हे बेटे को किनकी रचना है, तो ये विनोद कुमार शुक्ल की रचना है। अब हम लोग अगले क्वेश्चन को देखें। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, विनोद कुमार शुक्ल का जन्म कब हुआ। ठीक है, हमें तिथि बताना है कि उनका जन्म कब हुआ। तो उनका जो जन्म है वो 1 जनवरी 1937 को हुआ था, अर्थात स्वतंत्रता हमें कब मिली थी, 1947 में। तो 10 ईयर्स पहले हमें एक ट्रिक बना करके याद रखना है अपने मन में कि स्वतंत्रता से 10 साल पहले किनका जन्म हुआ था, विनोद कुमार शुक्ल का, अर्थात 1937। ठीक है, और नए साल के दिन तो 1 जनवरी, अर्थात 1 जनवरी 1937 को उनका जन्म हुआ था। इसका सही उत्तर हो जाएगा 1 जनवरी 1937। अब हम लोग अगले क्वेश्चन को देखते हैं, विनोद कुमार शुक्ल का जन्म स्थान कहाँ था। ठीक है, विनोद कुमार शुक्ल का जन्म स्थान कहाँ था, अर्थात उन्होंने, उन्होंने कहाँ पे जन्म लिया, तो राजनांदगांव छत्तीसगढ़ पे उन्होंने, छत्तीसगढ़ में उन्होंने जन्म लिया, उनका ये जन्म स्थान है। फोर नंबर क्वेश्चन है, विनोद कुमार शुक्ल का निवास स्थान कहाँ थे, अर्थ कहाँ था, अर्थात वो रहते कहाँ थे। ठीक है, जन्म स्थान तो था राजनांदगांव छत्तीसगढ़, ठीक है, और उनका निवास स्थान वो रहते कहाँ थे, तो रायपुर छत्तीसगढ़, इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, रायपुर जो कि छत्तीसगढ़ की राजधानी है वहाँ पर वो रहते थे, और राजनांदगांव जो कि छत्तीसगढ़ में है वहाँ उनका जन्म हुआ था। तो आप लोग को ये क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग 5 नंबर क्वेश्चन को देखें, विनोद कुमार शुक्ल किस विश्वविद्यालय में एसोसिएट प्रोफेसर के पद पर रखे रहे हैं। ठीक है, एसोसिएट प्रोफेसर के पद पर रहे हैं इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय। ठीक है, इसमें एग्रीकल्चर से संबंधित शिक्षा दी जाती है, तो इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय में वे एसोसिएट प्रोफेसर के पद पर रहे हैं। 6 नंबर क्वेश्चन है, विनोद कुमार शुक्ल को साहित्य अकादमी पुरस्कार, ठीक है, कौन सा पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार कब मिला। ठीक है, तो 1999 में। ठीक है, कब मिला, 1999 में उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो क्या होगा, 1999। ये आपसे अलग टाइप से भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि विनोद कुमार शुक्ल को 1999 में कौन सा पुरस्कार मिला, तो कौन सा पुरस्कार उन्हें मिला है, साहित्य अकादमी पुरस्कार। अब हम लोग अगले क्वेश्चन को देखते हैं।
सेवन नंबर क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा सम्मान विनोद कुमार शुक्ल को नहीं मिला है? अर्थात इनमें से जो तीन सम्मान है वो विनोद विनोद कुमार शुक्ल को मिला होगा और जो एक सम्मान है वो विनोद कुमार शुक्ल को नहीं मिला है। ठीक है, तो रघुवीर सहाय स्मृति पुरस्कार ये उन्हें मिला है, दयावती मोदी कवि शेखर सम्मान ये भी उन्हें प्राप्त हुआ है और साथ में साहित्य अकादमी पुरस्कार भी उन्हें मिला है। तो उन्हें ये उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्हें मिला है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो क्या होगा? पद्मश्री पुरस्कार, जो कि उन्हें प्राप्त नहीं हुआ है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो क्या होगा? पद्मश्री पुरस्कार। एट नंबर क्वेश्चन है, विनोद कुमार शुक्ल का पहला कविता संग्रह कौन था? ठीक है, अर्थात उनकी जो कविताएं थी वो एक पुस्तक में समाहित की गई, तो उसका नाम क्या रखा गया? लगभग जय हिंद। ठीक है, उनकी पहली कविता संग्रह थी लगभग जय हिंद। ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब हम लोग अगले क्वेश्चन को देखते हैं। नाइन नंबर क्वेश्चन है, सब कुछ होना बचा रहेगा किस विधा की रचना है? ठीक है, सब कुछ होना बचा रहेगा ये क्या है? ये कविता संकलन है। ठीक है, क्या है? कविता संकलन। अब हम लोग तीन नंबर क्वेश्चन को देखें, अतिरिक्त नहीं विनोद कुमार शुक्ल की किस विधा की रचना है? तो ये भी क्या है? कविता संकलन ही है। सब कुछ होना बचा रहेगा और अतिरिक्त नहीं, ये दोनों क्या है? कविता संकलन है। किनकी? विनोद कुमार शुक्ल की। अलेवन नंबर क्वेश्चन देखें, नौकर की कमीज विनोद कुमार शुक्ल की किस विधा की रचना है? नौकर की कमीज क्या है? तो ये उपन्यास है। ठीक है, क्या है? उपन्यास। और इस पे एक फिल्म का निर्माण भी हो चुका है, किनके द्वारा? मणि कौल के द्वारा। ठीक है, मणि कौल के द्वारा नौकर की कमीज जो कि एक उपन्यास है, इस पर फिल्म का निर्माण भी हो चुका है। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन को देखें, इनमें से कौन सी रचना विनोद कुमार शुक्ल का उपन्यास नहीं है? अर्थात इनमें से एक तीन जो है वो उपन्यास है और एक जो है वो उपन्यास नहीं होगा। तो देखते हैं, नौकर की कमीज उनका उपन्यास है, खेलेगा तो देखेंगे ये भी उपन्यास ही है, किनका? विनोद कुमार शुक्ल जी का। दीवार में एक खिड़की रहती थी, ये भी विनोद कुमार शुक्ल जी का उपन्यास है। सब कुछ होना बचा रहेगा, ये क्या है? ये कविता संकलन है विनोद कुमार शुक्ल का। क्या है? कविता संकलन। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो क्या होगा? सब कुछ होना बचा रहेगा, क्योंकि ये उपन्यास नहीं है। थर्टी नंबर क्वेश्चन को देखें, पेड़ पर कमरा विनोद कुमार शुक्ल की किस विधा की रचना है? पेड़ पर कमरा। ठीक है, पेड़ पर कमरा क्या है? तो कहानी संग्रह है। ठीक है, पेड़ पर कमरा क्या है? कहानी संग्रह। फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, विनोद कुमार शुक्ल की किस रचना पर मणि कौल द्वारा फिल्म का निर्माण किया गया है? उनकी किस रचना पर फिल्म का निर्माण किया गया? तो नौकर की कमीज। ठीक है, नौकर की कमीज पर जो कि उनका एक उपन्यास है उस पर फिल्म का निर्माण किया गया।
फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है, विनोद कुमार शुक्ल किस सदी के लेखक है? ठीक है, किस सदी के लेखक है? 1900 से 1999 तक की जो अवधि होती है, ध्यान से देखेंगे इसे, उसे क्या कहते हैं हम? बीसवीं शताब्दी, ठीक है, बीसवीं सदी। तो इनका जो जन्म है वो ही हुआ है कब? उन्नीस सौ सैंतीस, अर्थात ये जो कवि के रूप में सामने आएँगे, ठीक है, तो उन्नीस सौ सैंतीस के बाद ही आएँगे, ठीक है, तो उन्नीस सौ सैंतीस के बाद आएँगे और 2000 से पहले ही आ गए होंगे, क्योंकि इनकी अवस्था लगभग क्या हो गई होगी, फिफ्टी सिक्सटी वर्ष तक की हो गई होगी, ठीक है, संतानवे वर्ष, ये उन्नीस सौ संतानवे में सिक्सटी वर्ष के हो गए होंगे, तो इससे पहले ये कवि के रूप में सामने आए होंगे, ठीक है। तो ये किस सदी के लेखक हो जाएँगे? बीसवीं सदी के, ठीक है, किस सदी के? बीसवीं सदी के। तो अब हम लोग अगले क्वेश्चन को देखते हैं। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन, प्यारे नन्हे बेटे को कविता का नायक कहाँ का रहने वाला है? ठीक है, तो राज्य अगर पूछता है हमसे तो छत्तीसगढ़, और अगर जगह का नाम पूछे तो भिलाई, ठीक है, भिलाई छत्तीसगढ़ का रहने वाला है, राज्य जो है वो छत्तीसगढ़ है। प्यारे नन्हे बेटे को कविता का जो नायक है वह छत्तीसगढ़ का रहने वाला है, ठीक है। और साथ में विनोद कुमार शुक्ल जो है उनका भी निवास स्थान कहाँ है? रायपुर छत्तीसगढ़, और उनका जन्म स्थान कहाँ है? राजनांदगांव छत्तीसगढ़। तो ये आप लोग को क्लियर है। सेवेंटी नंबर क्वेश्चन देखिए, पेड़ पर कमरा का अनुवाद किस भाषा में हुआ है? पेड़ पर कमरा क्या है? कहानी संग्रह है, ठीक है, क्या है? कहानी संग्रह। तो इसका जो अनुवाद किस भाषा में हुआ है? तो इसका जो अनुवाद है वो इतालवी भाषा में हुआ है। इतालवी कहाँ की भाषा है? तो इतालवी इटली की राजभाषा है, ठीक है, कहाँ की राजभाषा है? इटली की। तो पेड़ पर कमरा का अनुवाद किस भाषा में हुआ है? इतालवी में। एटीन नंबर क्वेश्चन को देखें, निम्न में से कौन कविता संकलन विनोद कुमार शुक्ल का है? ठीक है, तो वह आदमी नया गरम कोट पहनकर चला गया विचार की तरह, ठीक है। प्यारे नन्हे बेटे को, जो कि हमारे पाठ्य पुस्तक की कविता है, वो भी इसी से लिया गया है, ये इस, इसी कविता संकलन से लिया गया है। वह आदमी नया गरम कोट पहनकर चला गया विचार की तरह, ठीक है। 19 नंबर क्वेश्चन को देखिए, प्यारे नन्हे बेटे को शीर्षक कविता की शीर्षक कविता संकलन से संकलित है? तो हम लोगों ने देखा है वह आदमी नया गरम कोट पहनकर चला गया विचार की तरह, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो क्या होगा? ख। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन, प्यारे नन्हे बेटे को कविता में लोहा किसका प्रतीक है? ठीक है, पिता जो है वो बेटे को क्या कर रहा है? लोहा जगह जगह पहचान करवा रहे हैं। तो लोहा अर्थात वो कोई धातु की पहचान नहीं करवा रहे, ठीक है, वो कर्म की पहचान करवा रहे हैं, काम का। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो क्या होगा? कर्म का। लोहा किसका प्रतीक है? कर्म का प्रतीक है। Twenty one number question, Vinod Kumar Shukla बीसवीं सदी के किस दशक में एक कवि के रूप में सामने आए? वो सामने आए किस सदी में? बीसवीं सदी में। तो किस दशक में? दशक अर्थात दस साल की अवधि, ठीक है।
दशक का अर्थ क्या होता है? दस साल की अवधि। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो क्या होगा? सातवें आठवें दशक, अर्थात 1970 से 1980 ठीक है 1970 से 1980 की अवधि में ये मुख्य रूप से एक कवि के रूप में सामने आया। और किस सदी में? तो बीसवीं सदी में। 22 नंबर क्वेश्चन है, विनोद कुमार शुक्ल का पहला कविता संग्रह कौन सा था? लगभग जय हिंद, ठीक है, लगभग जय हिंद पहचान सीरीज के अंतर्गत कब प्रकाशित हुआ? तो कब प्रकाशित हुआ था? 1971 ईस्वी में, ठीक है, 1971 इसका सही उत्तर हो जाएगा। 23 नंबर क्वेश्चन, मेहनत कस और औरत को कवि ने किस रूप में देखा है? तो कवि ने लोहा, ठीक है, इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो क्या होगा? लोहा। लोहा किसका प्रतीक है इस कविता में? तो लोहा कर्म का प्रतीक है। 24 नंबर क्वेश्चन है, पत्नी बिटिया को क्या करती है? तो पत्नी बिटिया को क्या करती है? समझाती है, उसे तरह तरह के बात समझाती कि बेटी लोहा कहाँ कहाँ है, ठीक है, और लोहा का क्या भूमिका है। तो लोहा किसका पहचान है? कर्म का। तो पत्नी क्या करती है? बिटिया को समझाती है। 25 नंबर क्वेश्चन है, एक तार लोहे का लंबा लकड़ी के दो खंभों पर तना बंधा हुआ बाहर, यह पंक्ति किस शीर्षक कविता से है? आप लोग जहाँ लोहा देखे, ठीक है, जहाँ लोहा देखे, और अगर आपके Hindi का ये क्वेश्चन हो तो आप अगर पूछा जाए कि यह किस कविता से लिया गया है, ठीक है, तो आप बेझिझक होकर प्यारे नन्हे बेटे को डालें, क्योंकि इसमें क्या है कि इसमें लोहा के, लोहा को ही बताया गया है, लोहा का ही पहचान करवाया गया है एक पिता के द्वारा एक पुत्र को, और लोहा किसका प्रतीक है इसमें? कर्म का। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो क्या होगा? प्यारे नन्हे बेटे को। 26 नंबर क्वेश्चन देखिए, पिता बिटिया को क्या करता है? पिता बिटिया को क्या करता है? सिखलाता है, ठीक है, पिता और माँ क्या करती है? समझाती है। 27 नंबर क्वेश्चन, विनोद कुमार शुक्ल की रचना महाविद्यालय किस विधा की रचना है, अर्थात क्या है ये? तो कहानी संग्रह है, ठीक है, महाविद्यालय क्या है? कहानी संग्रह है। और पेड़ पर कमरा क्या है? ये भी कहानी संग्रह ही है। सब कुछ होना बचा रहेगा, ये क्या है? कविता संकलन है, ठीक है। लगभग जय हिंद क्या है? कविता संग्रह ही उनका और पहला कविता संग्रह है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर के लिए। खिलेगा तो देखेंगे विनोद कुमार शुक्ल की किस विधा की रचना है? तो खिलेगा तो देखेंगे क्या है? उपन्यास है। और उनका कौन सा उपन्यास है जिस पर फिल्म, फिल्म बन चुका है? नौकर की कमीज, ठीक है, आप लोग को याद रहना चाहिए। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा उपन्यास विनोद कुमार शुक्ल द्वारा लिखित है? इसमें से कौन सा उपन्यास विनोद कुमार शुक्ल द्वारा लिखित है? तो यही नौकर की कमीज, ठीक है, इस पर फिल्म भी निर्माण हो चुका है। थर्टी नंबर क्वेश्चन देखिए, जो मेहनत कस लोहा है हर वो औरत दबी सताई बोझ उठाने वाली लोहा, यह पंक्ति किस शीर्षक पंक्ति से है? जब भी इसमें हम लोहा देखते हैं ना, लोहा इसमें, तो क्या मार देंगे हम? प्यारे नन्हे बेटे को, क्योंकि इसी कविता में लोहा का जिक्र किया गया है। लोहा को कर्म का प्रतीक मान करके कविता की रचना की गई है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो क्या होगा? प्यारे नन्हे बेटे को। तो आज था ये हमारा Pyare Nanhe Bete Ko 11 जो चैप्टर है हमारे पाठ्यपुस्तक का, का VVI objective important question. इसके आगे ऐसे ही हम सभी चैप्टर्स के objective क्वेश्चन को देखेंगे और उसके बाद subjective क्वेश्चनों को भी देखेंगे, ठीक है। तो आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा आप हमें अपने कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।